हमने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देखा था वेक्टर्स का, और हम यहाँ तक पहुँचे थे कि कोलिनियर या पैरेलल वेक्टर्स होते क्या हैं, तो उसी को और आगे बढ़ाते हैं। तो हमने ये कोलिनियर वेक्टर्स की डेफिनेशन देखी थी। Two vectors are said to be collinear if their directed line segments are parallel. तो अब जरा एक ये क्वेश्चन देखिए, A and C are non collinear and non zero vectors and lambda A is equal to mu into C. Find lambda and mu where lambda and mu are any scalars. तो हमें गिवन क्या है? हमें गिवन ये है lambda A is equal to mu into C. तो अगर हम थोड़ी देर के लिए मान लें कि भाई लैम्डा अगर जीरो नहीं है, ठीक, तो हम लैम्डा से डिवाइड कर सकते हैं। तो इसका मतलब हो गया कि ए जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, mu over lambda into C. अब इसका मतलब तो ये हो गया कि हमने कुछ इस तरीके की सिचुएशन क्रिएट कर दी कि A is equal to K into C, right, where K obviously lambda और म्यू अगर हमारे पास स्केलर क्वांटिटीज हैं तो के भी एक स्केलर क्वांटिटी होगा। और ये कंडीशन होती है कोलिनियर होने की, है ना। ये जो हमने कंडीशन देखी थी कि, कि कोई दो वेक्टर अगर कोलिनियर है तो उसमें से किसी एक वेक्टर को दूसरे के के टाइम्स करके लिखा जा सकता है। तो ये तो कोलिनियर आ गए, पर वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसने पहले ही दे रखा है कि ये नॉन कोलिनियर है। और अगर ये नॉन कोलिनियर है तो इसका मतलब कि हम ऐसा नहीं लिख सकते, ये लिखना पॉसिबल नहीं है। और ये पॉसिबल क्यों नहीं हो रहा होगा? क्योंकि इसका मतलब ये हो गया होगा कि आप लैम्डा से डिवाइड नहीं कर पाएँगे। और लैम्डा से डिवाइड क्यों नहीं कर पाएँगे? इसका मतलब कि लैम्डा जो है जीरो रहा होगा, इसीलिए आप उसे डिवाइड नहीं कर पाएँगे। और अगर, क्योंकि अगर वो जीरो हो जाता तो आप नॉन जीरो होता तो डिवाइड कर पाते और आपके पास कोलिनियरिटी आ जाती, तो इसलिए वो पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब लैम्डा जीरो रहा होगा। सिमिलरली अगर हम उसी आर्गुमेंट को आगे बढ़ाएँ तो हम कुछ ऐसा भी लिख सकते थे, c is equal to lambda over mu into A vector, ठीक है। तो अब ये भी पॉसिबल नहीं है, ये हमने c को इसके फॉर्म में लिख दिया तो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो बिल्कुल उसी लॉजिक से हम ये कह सकते हैं कि भाई म्यू भी जीरो रहा होगा, तो आपके लैम्डा और म्यू की वैल्यू जो है वो जीरो आ गई। अब जरा एक और क्वेश्चन देखिए।
क्वेश्चन ये है कि A and C are non collinear and non zero and given X A plus Y C, यानी कि x into vector A plus y into vector C is equal to twice of vector A plus thrice of vector C. Then find the value of x and y. देखो अगर हम उसी लॉजिक से चले तो हम बिल्कुल सीधे सीधे यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि भाई x is equal to two रहा होगा और y is equal to three रहा होगा। अब कैसे रहा होगा एक बार देख लेते हैं। ये मैंने आपको तुरंत इसलिए बता दिया कि कभी भी ऐसी सिचुएशन मिले और आपको पता हो कि A and C non collinear है तो आप तुरंत ये वैल्यूज लिख पाओ, है ना। उसके लिए टाइम आपको वेस्ट नहीं करना। पर क्यों हो रहा है लॉजिकली इसको समझ लेते हैं। तो मान लीजिए मेरे पास ये है, तो हमारी जो इस ये जो इक्वेशन है इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करके कैसे लिख सकता हूँ, भाई वेक्टर ए कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा x minus two, ऐसे ही y minus three into vector C हो जाएगा और इधर हो जाएगा जीरो। ठीक, तो इसको मैं फिर से वैसे ही लिख सकता हूँ, vector A is equal to minus of y minus three over x minus two into C, यानी कि फिर से मैंने a को c के किसी नौ के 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 मल्टीपल लिख दिया, राइट। इसको मैं ऐसे लिख सकता था, ठीक। तो अगर मैं ऐसा लिख पाया तो यानी कि ए और सी दो कोलिनियर हो गए, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है, नॉट पॉसिबल। तो ये पॉसिबल क्यों नहीं है? क्योंकि इसका मतलब आप ये डिवाइड नहीं कर पाए होगे। और डिवाइड क्यों नहीं कर पाओगे? इसका डिवाइड इसलिए नहीं कर पाओगे कि x minus two equal to zero रहा होगा, इसका मतलब x is equal to two रहा होगा। देखो बिल्कुल यही आ गया। बिल्कुल सेम लॉजिक से हम ये भी कह सकते हैं कि y is equal to three भी रहा होगा, क्योंकि जब मैं इसको c को इसकी टर्म में लिख दूँगा तो क्या हो जाएगा, minus x minus two over y minus three into a, ऐसे लिख दूँगा, तो फिर ये लीनियरिटी बन गई। लेकिन वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि गिवन है कि नॉन कोलिनियर है, तो इसलिए हम जो है y minus three से डिवाइड नहीं कर सकते। और क्यों नहीं कर सकते, यानी कि y minus three zero रहा होगा, तो इसलिए y इक्वल टू थ्री रहा होगा। तो ये, ये तो लिखने का तरीका हो गया, लेकिन आपको अगर क्वेश्चन मिल रहा है तो आपको तो सीधा सीधा आंसर होना चाहिए, ओके ये दोनों नॉन कोलिनियर हैं तो हमारे पास x is equal to two रहा होगा और y is equal to three रहा होगा। ओके, अब जरा ये क्वेश्चन देखिए। Let alpha is equal to lambda minus 2 times a vector plus b vector and beta is equal to 4 lambda minus 2 times a vector plus 3 times b vector. Be two collinear vectors, यानी कि अल्फा और बीटा जो है कोलिनियर वेक्टर्स हैं, where a and b are non-collinear. The value of lambda for which vectors alpha and beta are collinear is what?
ठीक है, अब हमें क्या दिया है, अल्फा और बीटा जो है कोलिनियर है। तो अल्फा बीटा अगर कोलिनियर है तो हम एक वेक्टर को दूसरे के कुछ स्केलर टाइम लिख सकते हैं, है ना। तो यानी कि हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं, alpha is equal to K times beta. अब अगर हम ऐसा लिख पाए तो अब जरा इसकी वैल्यू लिख देते हैं। तो अल्फा की वैल्यू हमने डाल दी यहाँ पे lambda minus two A plus B is equal to K times four lambda minus two into A vector plus three times B vector. इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। अब जरा रीअरेंज कर देते हैं इसको, ठीक है, ए के साथ और बी के साथ। इसको हम कैसे लिख पाएंगे, ये सारा एक तरफ आ गया और, और बी का यहाँ पे है कोफिशिएंट वन और minus three K into B equal to zero, ये हम लिख पाए। इसका मतलब ये है कि अगर ये दोनों नॉन कोलीनियर हैं तो इसका मतलब ये पार्ट जीरो रहा होगा और ये पार्ट भी जीरो रहा होगा। तो इसका मतलब ये हो गया but A and B are non collinear. तो देखो अब इसको अगर हम थोड़ा सा एक्सटेंड करने की कोशिश करें तो पहले हम बी वाले पार्ट को उधर लेके जाएंगे, फिर ए के साथ जो कोफिशिएंट है उससे डिवाइड करेंगे, ठीक है। पर तो हम सीधा सीधा और उसके बाद जो डिनोमिनेटर में आता है उसको हम जीरो बोल देते हैं, है ना। तो जैसे कि यहाँ पे हमने किया था, तो इसको हमने रीएडजस्ट करके ऐसे लिखा था, तो हमने फाइनली क्या कहते था, x is equal to two, ये जीरो, ये पार्ट जीरो होगा और ये पार्ट जीरो होगा। तो वही एग्जैक्टली सेम चीज हम यहाँ पे लगा देते हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि lambda minus two minus K times four lambda minus two equal to zero and one minus three K equal to zero. तो यहां से हमारे पास के इज इक्वल टू आ गया वन बाई थ्री। अब जरा इसको वैल्यू रख देते हैं यहां पे, तो lambda minus two minus one by three four lambda minus two equal to zero. तो इसको हमें सॉल्व करना है अब। तो ये हो गया lambda minus four by three lambda and minus two और plus two by three equal to zero. तो ये हो जाएगा हमारे पास थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो three lambda minus four lambda minus six plus two equal to zero. तो यानी कि minus lambda minus four equal to zero, that means lambda is equal to minus four. ठीक, तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन आ गया डी करेक्ट। अब देखो ये क्वेश्चन कहाँ पूछा गया, ये पूछा गया JEE mains 2019 में। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन है, पर ऐसा क्वेश्चन आता है तो अगर आपको क्लैरिटी है तो आप बड़ी तेजी से ये क्वेश्चन कर पाएँगे। अब बात आ रही है कोप्लेनर वेक्टर्स की। तो a set of vectors is said to be coplanar if they lie in the same plane. ऐसे वेक्टर जो किसी सेम प्लेन पे लाई करें उनको बोलते हैं कोप्लेनर वेक्टर्स। अब देखो कोप्लेनर वेक्टर की बात करें तो अगर आप अपनी कॉपी को एक प्लेन समझ लो, या ये मेरा जो बोर्ड है उसको प्लेन समझ लो और उसको मैं एक्स वाई प्लेन समझ लूँ मान लीजिए, तो उस पर हम बहुत सारे वेक्टर्स ड्रॉ कर सकते हैं कि नहीं है। तो वेक्टर है क्या? Any directed line segment is a vector. मान लीजिए ये मेरा एक बोर्ड है या आपकी कॉपी है, ठीक है। अब इसके ऊपर ये एक्स एक्सिस है let's say और ये वाई एक्सिस है, तो ये हमारे पास एक प्लेन बन गया। तो यहाँ पे हम बहुत सारे वेक्टर्स बना सकते हैं ना, एक वेक्टर इधर बना दिया, एक वेक्टर इधर बना दिया, एक वेक्टर सीधे बना दिया, एक वेक्टर ऐसे बना दिया, एक इधर बना दिया, एक इधर बना दिया। तो बहुत सारे वेक्टर्स आप बना सकते हैं और ये सारे के सारे वेक्टर क्योंकि आपकी कॉपी के ऊपर लाई कर रहे हैं, मेरे बोर्ड के ऊपर लाई कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये सारे के सारे वेक्टर्स कैसे होंगे, कोप्लेनर वेक्टर होंगे। अच्छा, हम एक्स वाई प्लेन पे वेक्टर्स की बात कर रहे हैं तो उसमें क्या होगा, सिर्फ आई और जे कंपोनेंट होंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कुछ लिखना चाहूँ two i plus three j, ठीक है, ये मेरे प्लेन पे लाई कर रहे होंगे, है ना, इस प्लेन पे, या आई और माइनस टू जे कुछ ये भी एक ही प्लेन पे लाई कर रहे होंगे। और सोच लें थ्री आई ये भी एक प्लेन पे लाई कर रहा होगा, है ना, तो हमारे ये और माइनस फोर जे ऐसा ये भी हमारे इसी प्लेन पे लाई कर रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें सिर्फ आई और जे कंपोनेंट इन्वॉल्व हैं। Minus two i, minus four i, कुछ भी है ना, minus five by two i, ये सब इसी प्लेन पे लाई कर रहे होंगे।
अब इसी चीज की एक और डेफिनेशन भी है, a set of vectors are said to be coplanar if their directed line segment is parallel to the same plane. यानी कि वो वेक्टर्स जिनके की डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट किसी सेम पैरेलल के, सेम प्लेन के पैरेलल हैं, वो भी वेक्टर जो है कोप्लेनर होंगे। अच्छा, प्लेन की बात आई तो प्लेन मैंने बताया था आपकी कॉपी है, ये मेरा बोर्ड है, हमारा फर्श है, हमारी दीवारें हैं, है ना, ये सब के सब जो है आपकी प्लेन की तरह काम कर रहे होंगे। तो क्या प्लेन की कोई डायरेक्शन होती है, ऐसा आपने सोचा कभी? हाँ होती है भाई, प्लेन की डायरेक्शन भी होती है। प्लेन की डायरेक्शन जो हम उस वेक्टर से दिखाएँगे जो कि उस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, या प्लेन के डायरेक्शन प्लेन के नॉर्मल से डिसाइड होता है। जैसे हमारी ये कॉपी है, मान लीजिए, मान लीजिए ये मेरा एक फोन ये है, ठीक है, ये फोन एक प्लेन है। अब इसके ऊपर एक परपेंडिकुलरली मैंने अगर एक ये रख दिया तो ये जो डायरेक्शन है इस पेन की, ये इस प्लेन की नॉर्मल डायरेक्शन होगी, ठीक है। इस प्लेन की डायरेक्शन इस नॉर्मल के थ्रू हम दिखाएँगे, तो ये जरा सा ध्यान रखिएगा आप। तो अब अगर हम बात करें कि भाई हमारा जो प्लेन है एक्स वाई प्लेन की बात कर रहे थे, तो उसके नॉर्मल कौन से वेक्टर्स होंगे, तो उसके नॉर्मल वेक्टर्स वो होंगे जिनमें के कंपोनेंट होगा, है ना। यानी कि मान लीजिए माइनस थ्री के हो, माइनस थ्री बाई टू के हो, ओके, या आपके पास थ्री बाई टू के हो, फाइव के हो, कुछ भी हो, है ना। तो ये सब जो है इस एक्स वाई प्लेन की अगर हम बात कर रहे थे तो उसके नॉर्मल होंगे। अच्छा देखो, अब बात करेंगे वेक्टर एडिशन की। तो अगर आपके पास मान लीजिए दो वेक्टर दे रखे हैं, एक वेक्टर है A three I four J और बी है टू आई टू जे और थ्री के, ठीक है। तो इसको नॉर्मली आप कैसे ऐड कर लेते हो, वो तो आप बिल्कुल आराम से करते ही रहते हो, है ना, किया हुआ ही आपने सब फिजिक्स में। तो आप क्या इसका जो ए प्लस बी किया जाएगा हमारा five I and six J and three K, ये हमारे पास इन दोनों का एडिशन आ जाएगा। सिमिलरली <clears throat> अगर मैं इसको ए माइनस बी करने की बात करूँ तो हम कैसे करते हैं, ए माइनस बी, तो आई कंपोनेंट से आई कंपोनेंट माइनस किया तो हमारे पास आया आई, और फोर माइनस टू तो ये two J and minus three K, ये हमारे पास ए माइनस बी आ गया। तो ये नॉर्मल वे में आप इसको एडिशन करते हो। अब जरा देखें triangle law of vector, उस पे आते हैं हम जरा। अब triangle of, triangle law of vectors में मान लीजिए आपके पास दो वेक्टर्स हैं, बना लेते हैं जरा सा, दो वेक्टर्स हमने पास, लेट्स से एक वेक्टर ये है और लेट्स से एक वेक्टर इस तरीके से हमारे पास ये ग्रीन कलर से, ठीक है। और इन दोनों को मुझे अगर ऐड करना है मान लीजिए, तो ये सिचुएशन है हमारे पास, दो वेक्टर्स हैं, तो हम अगर किसी तरीके से इस तरीके से हो कि भाई दो वेक्टर्स आपकी किसी ट्रायंगल की दो साइड्स बन के आ जाएँ, ठीक है, तो उसका जो रिजल्टेंट होगा वो ट्रायंगल की तीसरी साइड से आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो हम एक काम करें, इसको थोड़ा सा पैरेलल डायरेक्शन में शिफ्ट कर सकते हैं, इस वेक्टर को हम पैरेलल डायरेक्शन में शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये हमने इसको शिफ्ट कर दिया, करा क्या, इसकी चोंच से दूसरे की जो है पूंछ मिला दी है ना, ऐसे हमने कर सकते हैं। तो अब जो हमारा जो तीसरा रिजल्टेंट वेक्टर आएगा वो क्या आ जाएगा, वो इन पहले वेक्टर की पूंछ और उसका head, right, tail and head को अब हम ज्वाइन कर देंगे। तो ये जो है हमारा, तो ये जो वेक्टर आएगा ये हमारा इसका रिजल्टेंट वेक्टर हो जाएगा। तो अगर मैं इसको वेक्टर ए बोलूं, इसको वेक्टर बी बोलूं, तो ये जो है ये हमारा ए प्लस बी वेक्टर हो जाएगा। अच्छा, इसमें अभी हमें डायरेक्शन देखनी होगी, डायरेक्शन की बात हम थोड़ा सा बाद में करेंगे। अच्छा, parallelogram law of vector addition बोलता है कि अगर मान लीजिए आपके पास दो वेक्टर्स हैं जो किसी पैरेललोग्राम की एडजेसेंट साइड बन के आ रहे हो, ठीक है, या उसके साइड्स के अलोंग हो, तो उसका उस पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है वो उन दोनों वेक्टर्स का रिजल्टेंट दे देगा आपको। फॉर एग्जांपल एक हम जरा एक पैरेललोग्राम बना लेते हैं, ठीक है, लेट्स से ये एक हमारा पैरेललोग्राम है और हम मान लेते हैं कि एक वेक्टर है ये ए और एक वेक्टर है डी, तो ये ए और बी जो है इस पैरेललोग्राम की एडजेसेंट साइड्स के फॉर्म में आ रहे हैं। तो हम कर क्या सकते हैं कि बेसिकली इस बी वेक्टर को यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है, तो ये बी यहाँ पे आ जाएगा, पैरेलली हम शिफ्ट कर सकते हैं तो आपको पता ही है। तो ये बेसिकली यहाँ पे आ जाएगा वेक्टर बी, थोड़ा सा इसको और एक्सटेंड करके दिखा सकते हैं हम, ठीक। और उसके बाद जो इसका जो डायगोनल है इस पैरेललोग्राम का, वो जो है इन दोनों का सी जो है ये इसका रिजल्टेंट बन के आ रहा होगा, सी जो है ए और बी का रिजल्टेंट होगा, ठीक। तो ये आपका basically parallelogram law of vectors है। और ये है बिल्कुल देखो ट्रायंगल ट्रायंगुलर लॉ के बराबर ही है, एग्जैक्टली सेम ही है दोनों। वहाँ पे भी हमने यही किया था, वेक्टर बी को उधर शिफ्ट कर दिया था ट्रायंगल की तरह, तो ये बेसिकली ट्रायंगल ही बना, तो है तो एक ही चीज, ठीक है। अब इसकी जो डिसाइड करेंगे हम जो डायरेक्शन है वो बेसिकली हम डॉट प्रोडक्ट से करते हैं। जैसे ट्रायंगल लॉ में भी आपसे मैंने बोला था कि भाई इसका जो डायरेक्शन की बात है वो हम थोड़ा बाद में करेंगे, तो वो हम कब करेंगे, जब हम डॉट प्रोडक्ट वेक्टर का डिस्कस कर रहे होंगे। तो बेसिकली ये क्या आ रहा होगा, ये आपके पास ए प्लस बी आ रहा होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए ए माइनस बी देखना हो तो कैसे देखेंगे भाई, है तो वो भी बात वही, तो उसको देखने के लिए आप जरा देखें क्या करते हैं। तो उसके लिए हम करेंगे क्या, इस बी को जो है दूसरी साइड में लेके चले जाएँगे, ठीक है। अब देखते हैं जरा, देखना ध्यान से देखना। तो लेट्स से ये तो है वेक्टर ए और ये है वेक्टर बी, और हमें देखना है कि ए माइनस बी कैसा होगा, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, हम इस बी को दूसरी डायरेक्शन में, क्योंकि नेगेटिव करना है तो ये बी है, तो इधर अगर इसकी डायरेक्शन बदल दूँगा तो ये बेसिकली क्या बन के आ जाएगा, ये माइनस बी बन के आ जाएगा, ठीक है। ये माइनस बी बन गया। तो अब, अब हमें करना क्या होता है कि भाई एक का हेड और दूसरे का टेल मिलाना होता है ना। तो हम करेंगे क्या, इस माइनस बी को भी शिफ्ट कर देंगे। तो इस माइनस बी को पैरेलल डायरेक्शन में मैं कुछ ऐसे शिफ्ट कर सकता हूं, तो ये कुछ ऐसे, ये शिफ्टिंग हो गई इसकी, तो ये आ गया माइनस बी ही, लेकिन पैरेलल डायरेक्शन में शिफ्ट हो गया। तो अब अगर मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं ना, तो आपको दिख भी जाएगा। तो ये हो गया। और अब, अब अगर मैं इसको ज्वाइन कर दूँ यहाँ से, तो क्या आ रहा होगा आपके पास, तो ये एक नया वेक्टर आपको मिल जाएगा। तो ये जो वेक्टर होगा ये बनेगा ए माइनस बी। और अब आप देख ही सकते हो यहाँ पे भी एक पैरेललोग्राम जो है आपका कंप्लीट हो ही रहा है, ये रहा आपका पैरेललोग्राम। तो ये बेसिकली एक ही बात हो गई। या फिर <clears throat> अगर मैं इसी पैरेललोग्राम की बात करूँ जो ये पहले वाला है, तो इसके अंदर अगर मैं ऐसे खींच दूँ तो ये जो है ये वाला ये हमें ए माइनस बी की डायरेक्शन दे देगा। ये जो है ये हमारा ए माइनस बी हो जाएगा वेक्टर। तो इस तरीके से हम पैरेललोग्राम लॉ ऑफ वेक्टर का यूज करते हैं भाई। अब बात करते हैं पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर्स की। अच्छा, अभी तक तो क्या था, हमारे पास दो वेक्टर्स थे। अब अगर मान लीजिए वेक्टर दो से ज्यादा हो जाएं तो उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे, तो उसके लिए basically polygon law of vector का यूज करते हैं। ये है कुछ नहीं, बेसिकली ट्रायंगल लॉ का ही एक एक्सटेंशन है। तो मान लीजिए अगर हमारे पास कुछ तीन वेक्टर्स हों और मैं एक फिगर बनाने की कोशिश करता हूँ, चलिए मान लीजिए ऐसा है, तो एक वेक्टर है लेट्स से ये ए, और एक वेक्टर है लेट्स से ये बी, और एक तीसरा वेक्टर है हमारे पास ये सी। अच्छा, अगर ये ऑर्डर में इस तरह से ऑर्डर में जुड़ गए, ठीक है, तो ये होगा कि इनकी जो रिजल्टेंट आएगा वो क्या आ जाएगा, वो जीरो आ जाएगा। ऐसे ही हम और भी बहुत सारे वेक्टर्स को ऐड कर सकते हैं, लेकिन बस ये ऑर्डर का ध्यान रखना है कि अगर ऑर्डर सेम आ रहा है, यानी कि एक की हेड से दूसरे की टेल जुड़ी है, फिर उस दूसरे, फिर उसके बाद नेक्स्ट में भी यही हुआ है, तो बस ये अगर इस तरीके से चल रहा है तो इसका जो सारा का रिजल्टेंट आएगा वो बेसिकली जीरो हो जाएगा। अच्छा, अब एक दो थोड़ा से नोट्स और डाल लो कि भाई वेक्टर एडिशन में होता क्या है, वो और लिख लेते हैं। तो अगर दो वेक्टर ए प्लस बी करें तो this is the same as saying that B plus A, यानी कि वेक्टर एडिशन इज कम्यूटेटिव। ऐसे ही अगर तीन वेक्टर्स का सम की बात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, A plus B plus C, यानी कि वेक्टर एडिशन इज एसोसिएटिव। और अगर किसी वेक्टर को हम किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करें तो this is the same as this, where k is scalar, और ऐसे ही ये होगा अगर दो वेक्टर्स का सम है उसको अगर हम किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करेंगे तो k, ये सब बेसिकली आप आराम से देख ही सकते हो, लिख ही सकते हो, यूज भी करते रहे हो आप। तो लेट्स से ये क्वेश्चन है आपके पास, A B C D E is a pentagon, prove that the resultant of the forces A B, A E, B C, D C, E D and A C is 3AC। ऐसा आपको प्रूव करना है। तो पहले तो एक जरा पेंटागन बनाने की कोशिश करते हैं भाई। तो ये हमारा एक पेंटागन बना दिया हमने, A B C D E. अब जरा वेक्टर्स दिखा, दिखा देते हैं। तो A B S, A E यानी कि ए ई और बी सी ये रहा, D C is starting from D and towards C, E D is this and A C, A C और ज्वाइन कर देते हैं यहाँ पे। तो ये हमारी बेसिकली ये इन सब का सम हमें निकालना है। तो ये हो गया हमारा ए सी। तो हम मान लेते हैं कि लेट दी रिजल्टेंट जो है इज, रिजल्टेंट को लेट्स से पी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा रिजल्टेंट पी है। तो पी हमें, हमारे को क्या मिलेगा, A B plus A E plus B C plus D C, ये सारे के सारे जो वेक्टर्स हैं इसको हम लिख लेते हैं प्लस ए सी। अब जरा इनको रीअरेंज करते हैं। देखो हमें बेसिकली ए सी चाहिए है ना, तो ए सी कहाँ कहाँ से बन रहा है, देखो A B plus B C से ए सी बनेगा ट्रायंगुलर लॉ से, तो हम ए बी और बी सी को साथ में लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये रीअरेंज हो गया एक। फिर उसके बाद हमारे पास है ए ई, ई डी, डी सी और पॉलीगन लॉ से हमें मिल जाएगा ये, इसका रिजल्टेंट ए सी मिल जाएगा, तो इसको भी लिख लेते हैं। तो ए ई प्लस ई डी और प्लस डी सी एक यहां से मिल गया और एक ये प्लस ए सी हमारे पास बच गया, ठीक। तो A B plus B C clearly यहां से हमें मिल रहा है, इसका रिजल्टेंट है ए सी, और A E plus E D plus D C इसका भी रिजल्टेंट हमारे को ए सी मिल गया, और एक ए सी ऑलरेडी पहले से है ही, तो यानी कि हमारा आंसर आ गया थ्राइस ऑफ ए सी। इस तरीके से हम इसको प्रूव कर सकते हैं। अब ये हमारे पास क्वेश्चन है एक और, in a regular hexagon A B C D E F, A B is equal to vector A, B C is equal to vector B. If for some scalar x and y, C E can be written as x into vector A plus y into vector B, then find the value of x plus y whole square. तो इस ये क्वेश्चन हमें करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक हेक्सागन, रेगुलर हेक्सागन हमें बनाना पड़ेगा। तो ये हमारा एक रेगुलर हेक्सागन बन गया, इसको नेमिंग कर देते हैं A B C D E and F. अब ए बी हमें दे रखा है vector A and B C is given as vector B. And, uh, तीसरी चीज क्या दे रखी है हमें, C E. Now this is, uh, C E, तो सी ई बना लेते हैं हम। This is our C E and this C E is, uh, written as, या एक काम करते हैं इसको कलर से बना लेते हैं, है ना, थोड़ा सा और क्लैरिटी हो जाएगी हमें।
तो ये हमारा CE हो गया, ये हमें दिया हुआ। और हमें वैल्यू जो निकालनी है वो निकालनी है x plus y whole squared की। अब जरा सोचते हैं कि क्या करना है। अच्छा भाई, अब जरा ये ध्यान देना, रेगुलर हेक्सागन में होता क्या है कि आपका ये वेक्टर ए है तो इसके सामने वाला वेक्टर भी ए होगा, ठीक है, ये वेक्टर बी है तो ये भी हमारा वेक्टर बी होगा। रेगुलर है तो सारी साइड जो है इक्वल होती हैं, ठीक है ना। और अगर मैं एफ सी को ज्वाइन कर दूं तो वो जो है इसका डबल हो जाता है, तो F C will be parallel to, ठीक है, F C will be parallel to this A, और इसका जो रिजल्टेंट होता है वो टू ए होता है। अब जरा देखिए, अब हमारे को निकालना है सीई, ठीक है। अब ये सोचिए कि ये सीई है किसका पार्ट है ना, कहाँ पे है भाई ये सी, ये, ये ट्रायंगल दिख रहा है हमें सीई, ठीक है, और सीई हमें दे रखा है वैसे x into A vector plus y into B vector. लेकिन अगर हम इस ट्रायंगल को देखें तो यहां से हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं, ट्रायंगुलर लॉ को अगर हम फॉलो करें तो एफ सी प्लस सीई और वो इक्वल टू है एफ ई के, ठीक। और एफ सी हमें पता है टू ए है, सी ई हमें देखना है और एफ ई हमें बी है। तो यानी कि सी ई जो है वो आ गया हमारे पास minus two A plus B. लेकिन सी ई हमें ये भी दे रखा है ना ऑलरेडी, तो वन एंड टू बेसिकली एक ही चीज है। तो क्लियर सी बात है कि वन एंड टू से एक्स, तो यहां से अगर मैं बात करूं तो क्लियरली हमें दिख रहा है कि भाई x is equal to minus two होगा और y is equal to one होगा। तो हमसे पूछा गया है कि x प्लस वाई का होल स्क्वायर, तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर का मतलब ये हो गया कि माइनस टू प्लस वन का होल स्क्वायर यानी कि वन। ये आपका आंसर। अब एक बहुत ही खूबसूरत सा बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है पोजीशन वेक्टर का, ठीक। मान लीजिए ये हमारे पास एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है और ये x है और ये y है, और ये हमारा ओरिजिन है, ठीक। और यहाँ पे एक पॉइंट दे रखा है P, मान लीजिए ये पॉइंट है P, और इसके जो कुछ कोऑर्डिनेट्स हैं, मान लीजिए इसके कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स वाई, ऐसा मान लेते हैं। अभी हम टू डी की बात कर रहे हैं, ठीक। अब इसके बारे में हम एज सच कुछ नहीं कह सकते, ठीक है भाई, एक पॉइंट है, कोऑर्डिनेट सिस्टम है, लेकिन अब जैसे ही मैं इसको ओरिजिन से कनेक्ट करूँगा, तो जब मैं इसको ओरिजिन से जैसे ही कनेक्ट करूँगा तो मेरे को एक डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट मिल जाएगा, ठीक है। और ये डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट मिलते ही ये मेरा एक वेक्टर तैयार हो गया। मान लीजिए इस पॉइंट को हम P बोल रहे थे, ठीक है। तो ये हमारा एक डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट बन गया और ये बन गया हमारा वेक्टर OP। तो ये जो है ये इंपॉर्टेंट हो गया आपके लिए। तो यहाँ से इससे आप हर पॉइंट को एक वेक्टर के रूप में कन्वर्ट कर सकते हो, बस उसको आपने क्या करना है, ओरिजिन से कनेक्ट कर देना है। तो अब जैसे ही हमने पहले तो P के कोऑर्डिनेट थे एक्स वाई, तो अब जैसे ही मैंने इसको कनेक्ट किया ओरिजिन से तो इसके ये हो जाएगा X I plus Y J, right. ये आपका जो है वेक्टर बन के आ गया। और मान लीजिए अगर हम इसके P के वेक्टर अगर थ्री डायमेंशनल बात करते हैं तो एक्स वाई जेड होते तो हमारा जो वेक्टर बन के आ जाता उसके, तो उसके क्या हो जाता x I plus Y J plus Z K, तो ये हमारा वेक्टर बन जाता। तो बस आपको बेसिकली ओरिजिन से कनेक्ट करना आना चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह यूज होगा ये आपके पास। तो मान लीजिए अब मैं आपको एक कोऑर्डिनेट दे देता हूँ, लेट्स से क्यू, राइट, और क्यू के कोऑर्डिनेट कुछ ऐसे ले लेते हैं one two three let's say, ठीक है, ये पॉइंट है, इसके कोऑर्डिनेट्स ये हैं। तो अगर मुझे पोजीशन वेक्टर बनाना है क्यू का, तो क्यू का पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा, I plus two J plus three K, ये आपका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा। तो इसी चीज को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं। मान लीजिए दो पॉइंट दे रखे हैं आपको, एक पॉइंट है लेट्स से ए, जिसका की पोजीशन वेक्टर दे रखा है आपको ए, ठीक है, और एक और पॉइंट है लेट्स से बी, ओके, तो ये बी है और इसके जो पोजीशन वेक्टर है मान लीजिए वो बी दे रखा है, ठीक। तो अब होगा क्या, अच्छा ए के कोऑर्डिनेट की हम बात करें तो ए के कंपोनेंट क्या होंगे हमारे, अगर हम सिंपली सोचें तो ए के कंपोनेंट मान लीजिए A one, A two, A three हो, ठीक है, और बी के जो कंपोनेंट हो वो मान लीजिए बी वन, बी टू और बी थ्री हो।
तो अब जैसे ही हमने ए को ओरिजिन से कनेक्ट किया तो ओ ए बन गया हमारे पास और ऐसे ही ओ बी बन गया। तो लेकिन हमें ए बी के पोजीशन वेक्टर निकालने हैं। हम चाह क्या रहे हैं, हम ए बी के पोजीशन वेक्टर निकालना चाह रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम सबसे पहले तो इसको ओरिजिन को इसके साथ ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो आपके पास ए और बी दो वेक्टर्स, अ, दो पॉइंट थे और, अ, उसको हमने ओरिजिन से कनेक्ट किया तो हमारे पास ओ ए और ओ बी दो आ गए, ठीक है, दो वेक्टर्स आ गए। अब हमें निकालना है ए बी, तो ए बी को मैं जरा कनेक्ट कर देता हूं यहां से, तो ये हमारा ए बी बन गया, ठीक है जी, ये हमारा ए बी बन गया। तो अब ए बी निकालने के लिए अब देखो क्या कर सकते हैं हम भाई, ए बी के लिए इसके हेड से इसका जो टेल है उसका वेक्टर अगर हम माइनस कर दें तो हमारे पास बन जाएगा, ठीक है ना। तो अच्छा, जैसे आप वैसे ध्यान से सोचो कि पहले तो हम ओ ए निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ओ ए, ओ ए के लिए क्या होगा, वेक्टर जो ए है इसके कंपोनेंट क्या होंगे हमारे पास, A I plus, sorry, A one I, A two J और प्लस ए थ्री के, ठीक है, हम इसको ऐसे लिखते हैं, माइनस और ओरिजिन के कंपोनेंट क्या होंगे, zero I plus zero J plus zero K, ठीक। तो ये तो बेसिकली वही आ गए, A one I plus A two J and plus A three K, alright. ये तो हमारे ओ ए के आ गए, वेक्टर ओ ए मिल गया। अब वेक्टर ऐसे ही बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे ही वेक्टर बी कैसे मिल जाएगा हमें, वेक्टर बी भी ऐसे ही मिल जाएगा। तो B one I plus B two J plus B three K, बिल्कुल एग्जैक्टली इसी वे में हमें मिल जाएगा। लेकिन हमें निकालना है ए बी, हमें चाहिए ए बी। तो ए बी के लिए हम क्या करेंगे, O B minus O A कर देंगे तो हमारे पास इसके वेक्टर आ जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, O B minus O A. तो बेसिकली करना क्या है, बी के कंपोनेंट में से ए के कंपोनेंट माइनस कर दें तो क्या मिल जाएगा हमें, B one minus A one I, ठीक है, और plus B two minus A two J और plus C, sorry, A, B three minus A three, तो B three minus A three K, या फिर हम उसको सिंपली कैसे लिख लेते हैं, B one minus A one और, अ, B two minus A two, point form में ऐसे लिख लेते हैं ना, B three minus A three. ये हमारा जो है ए बी वेक्टर के मिल गया आपको। अच्छा, अब सवाल ये है कि हम कह रहे हैं कि ए बी वेक्टर जी जो पोजीशन वेक्टर है, ठीक है, तो पर ए बी वेक्टर तो हमारा जुड़ा हुआ नहीं है हमारा ओरिजिन से, तो फिर ये कैसे हुआ? तो भाई उसको आप सोचो, ए बी को आप पैरेलल वे में शिफ्ट कर सकते हो, है ना। तो ए बी को अगर मैं पैरेलली शिफ्ट कर सकता हूँ तो मैं क्या करूँगा, ए बी को यहाँ पे ज्वाइन ऐसे कर दूँगा, इसको पैरेलली शिफ्ट कर दूँगा यहाँ पे, ठीक है, तो ये भी मेरा पोजीशन वेक्टर आ जाएगा, ठीक है। तो इस वे में आप सोच सकते हैं कि मैं ए बी भी हमारा एक पोजीशन वेक्टर आ गया। तो आपको करना क्या है, बस दो वेक्टर्स जिनका आपको निकालना है, तो उसका हेड यानी कि ये बी और उसका टेल यानी कि ए, उनको सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो आपको उसका पोजीशन वेक्टर मिल जाएगा। और कैसे बन रहा है वो मैंने आपको दिखाई दिया कि भाई आप उसको पैरेलली शिफ्ट करके ओरिजिन से कनेक्ट कर सकते हो। और मान लीजिए अब हमें ये लिखना हो कि भाई unit vector along A B, तो मैं क्या करूँगा भाई, unit vector along A B, तो देखो यूनिट वेक्टर के लिए हमने क्या कहा था कि भाई यूनिट वेक्टर किसी भी वेक्टर के अलोंग लिखना है तो हम उसको क्या कहते हैं, उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देते हैं। तो unit vector along A B will be A B cap, है ना, और ये हो जाएगा B one minus A one, और इसको आई कैप आई जे के नहीं लगाता, आई कैप जे कैप है ना, और के कैप, तो मैं बस इससे सिंपली ऐसे लिख देता हूँ B two minus A two और B three minus A three, तो ये तो हमारा फैक्टर हो गया, और नीचे इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो रहा होगा, B one minus A one squared plus B two minus A two squared plus B three minus A three square. इस वे में आप इसका unit vector along A B भी लिख सकते हो। ओके, अब ये क्वेश्चन है, a body moves with velocity of magnitude ten root three metre per second, it points in the direction of I plus J plus K, then the velocity is, ठीक, तो बेसिकली इस डायरेक्शन में हमको वेलोसिटी लिखनी है। अच्छा, अब आपको ध्यान होना चाहिए या याद होना चाहिए, याद कर लो, नहीं है तो आपको किसी भी वेक्टर के अलोंग यूनिट वेक्टर, मान लीजिए ए वेक्टर है तो इसके अलोंग अगर मुझे यूनिट वेक्टर लिखना होता है तो मैं कैसे लिख देता हूँ, vector A divided by its magnitude, right.
ये मैं लिख सकता हूँ यूनिट वेक्टर। अब अगर मुझे यूनिट वेक्टर मिल गया तो इसी डायरेक्शन में एक और वेक्टर लिखना हो तो मैं क्या करूँगा, उसको इसके कोई स्केलर होगा, कुछ टाइम्स होगा, उससे इसको मल्टीप्लाई कर दूँगा। तो अब हमें क्या दे रखा है, डायरेक्शन दे रखी है i plus J plus K, ठीक है, ये हमें डायरेक्शन दे रखी है, यानी कि ये वेक्टर है। अब इसके अलोंग अगर मुझे यूनिट वेक्टर लिखना है तो मैं क्या करूँगा, इसके अलोंग यूनिट वेक्टर लिखने के लिए मैं इसके मॉडुलस से या इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दूँगा। तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, यहाँ इसका कंपोनेंट है आई का वन, जे का भी वन और के का भी वन, तो इससे कर दूँगा तो ये मेरे पास बेसिकली क्या आ जाएगा, i plus J plus K divided by root three, ठीक है, ये मेरे पास यूनिट वेक्टर आ गया इस डायरेक्शन में। लेकिन वो कह रहा है कि उसका जो बॉडी का जो वेलोसिटी है वो टेन रूट थ्री होना चाहिए इस डायरेक्शन में, तो डायरेक्शन मिल गई, ये यूनिट वेक्टर मिल गया। अब मुझे इसके मैग्नीट्यूड से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे पास एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ टेन रूट थ्री से, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, तो हमारे पास जो आएगा वो आ गया ten I plus ten J plus ten K, ठीक है, ये हमारा आंसर है। या फिर हम इसको कैसे लिख लेंगे, टेन टेन टेन, ये हमें लिखना आता है, बड़ी तेजी से हम लिखते हैं और इसीलिए हम इस चीजों को, मैंने आपसे कहा था थ्री डी में भी अगर आपको लिखना हो तो आप इस वे में आप यूज करते रहेंगे कॉन्टिन्यूअसली।